नमस्कार, शालिनी पेज पे आपका स्वागत है। लोगों के पास टाइम और गार्डनिंग की जानकारी कम होने के कारण वे फूलों का गार्डन नहीं बना पाते हैं। यदि आप भी अपने रंग बिरंगे फूलों का गार्डन बनाना चाहते हैं और हरियाली का आनंद उठाना चाहते हैं तो आप भी घर में अपने घर के गमलों में cockscomb फ्लावर का पौधा उगाना सबसे अच्छा रहता है। Cockscomb एक ऐसा पौधा है जिसके लगाने से फूल खिलने तक का ज़्यादा देखभाल भी नहीं करनी पड़ती है और कई रंगों में ये आता है, जैसे नारंगी, हरा, लाल, गुलाबी, पीला। यह एक वार्षिक यानी एनुअल प्लांट है जो आपको हर साल दोबारा लगाना पड़ता है, या आप उसके सीड्स या उसके बीज जो हैं वो आप पौधों में डाल दीजिए तो हर साल उसके नए पौधे आते हैं। आप सोचें कि एक बार पौधा आ गया तो वो कई साल तक बना रहेगा। अगर इस साल आपका पौधा आ गया तो आप सोचें कि कई साल तक वो पौधा बना रहे, ऐसा नहीं है। हर साल वो मार्च अप्रैल में आता है ये पौधा और आ, ये समझिए शरद ऋतु तक ये पौधा चला जाता है और फिर अगले साल मार्च ऋतु मार्च अप्रैल में आएगा और शरद ऋतु तक ये चला जाएगा। तो इस तरीके से ये सदाबहार पौधा है, काफ़ी टाइम तक रहता है, इसे सदाबहार भी कहते हैं। और ये इसका जो फूल है वो पौधे के टॉप पर एक साथ घने रूप में आता है, जिसे बांग देने वाले मुर्गे की चोटी जैसा भी लगता है। इसे मुर्ग चोटी और लाल मुर्गा cockscomb भी कहा जाता है। इस फूल को मुर्गे की कलंगी वाली आकृति के कारण मुर्ग केश के नाम से भी जाना जाता है। ये फूल रंग बिरंगे होने के कारण मखमली फूल के नाम से भी जाना जाता है और ये फूल जीनस celosia के कुल का है। इस फूल को सजावटी के रूप में भी बहुत यूज़ किया जाता है, जो आप इसे घर के अंदर और बाहर दोनों ही जगह लगा सकते हैं। मैक्सिको में इसे वेलवेट फ्लावर भी कहते हैं। ये मानसून और बारिश के समय सीजन के हिसाब से फूल देने वाला फूल है। इसमें लंबे पाइप नुमा तने के आकार की चौड़ी पत्तियां निकलती हैं और तने में लास्ट तक टॉप पर फूल निकलते हैं, जो वेलवेट जैसे चमकते हुए बहुत आकर्षित करते हैं। इसके फूल कई दिन तक बने रहते हैं। इसे आप छत पर या बालकनी में कहीं भी लगा सकते हैं जहां पर आपके यहाँ अच्छी धूप आती हो। बीज लगाने के बाद आप इसे 80 से 90 दिन में इसका फूल आराम से आ जाता है। बीज बो देने के बाद 7 से 10 दिनों में कॉस्मो का बीज जर्मिनेट होने लगता है और 30 से 50 दिनों के अंतर्गत ये छोटे-छोटे इसमें पौधे आ जाते हैं और ये 80 से 90 दिनों के अंतर्गत इसमें फूल भी आना चालू हो जाते हैं। और कॉस्मो के जो फूल सूखने के बाद इनका रंग जो है वो अपने आप में बना रहता है। घर के अंदर और बाहर की खूबसूरती बढ़ाने के लिए लोग इसे मयूर शिखा को काफ़ी लगाते हैं और ये एक ऐसा पौधा है जो आसानी से हर जगह लग जाता है और मोर शिखा के नाम से भी इसे जाना जाता है, क्योंकि ये मोर के सिर के ऊपर जो कलंगी होती है उसी तरीके से इस पौधे के ऊपर जो फूल का आकार होता है वो आता है। तो इसे पिकॉक टेल के प्लांट के नाम से भी जाना जाता है। मोर शिखा कई रंगों में भी पाया जाता है, बहुत सारे इसके रंग होते हैं। और उसके साथ में आप इसको जैसे इसका आपका जो इनका पंख होता है मोर का, वो ये मोर के पंख जैसा भी लगता है और मुर्गे की कलंगी और किसी एलियन के दिमाग की तरह भी लग सकता है आपको, क्योंकि इसके कई सारे रूप होते हैं और कई सारी इसकी प्रजातियाँ हैं। तो अलग अलग देखेंगे अलग अलग इनकी पत्तियाँ होती हैं अलग अलग इनके इनके रूप होते हैं। पर देखने में ये बहुत सुंदर लगता है, बिल्कुल वेलवेट जैसा लगता है, इसलिए इसका नाम Cockscomb रखा गया है। मोर शिरा, मयूर शिखा, या आप इसको मुर्ग केश भी कह सकते हैं, तो आप इसे मुर्ग चोटी भी कह सकते हैं, लाल मुर्गा भी कह सकते हैं, Cockscomb भी कह सकते हैं, सभी इसी के ही नाम है जो celosia फ्लावर के एक प्रजाति का है। तो इसलिए इसका Cockscomb इसका मेन नाम है, जो हर साल आप इसको अपने घर पे लगा सकते हैं। बहुत ही सुंदर प्लांट है ये। ये जो पौधा है इसको दवा के रूप में भी बहुत यूज़ किया जाता है। ब्रिटेन के एक नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम में इसको पौधे को काफ़ी लंबे समय से दवाओं के रूप में भी इसको यूज़ किया जा रहा है और आप कई देशों में इसकी डंडल जो है उनको सूप के रूप में भी इसको यूज़ किया जाता है और इसकी बीज, बीजों को इनका तेल निकाल के भी इनका बहुत यूज़ किया जाता है, बालों में लगाया जाता है। और इसके साथ साथ देखो सिर दर्द और पीरियड से संबंधित भी कई सारी दवाइयाँ बनाने में भी इसे यूज़ किया जाता है और जो महिलाओं में पीरियड्स होते हैं उनकी दवाइयाँ जो बनती हैं उसमें भी यूज़ किया जाता है। इसके साथ साथ वास्तु के मुताबिक भी ये पौधा बहुत ही शुभ है। मयूर शिखा जो है घर में लगाने से वास्तु दोष से छुटकारा मिलता है। इसके साथ यदि इसके, इसको लगा लेते हैं तो भाग्य है वो बढ़ोतरी होने लगती है और घर में आप किसी भी दिशा में इसे लगा सकते हैं क्योंकि हर दिशा में ये शुभ है। इससे इसकी नकारात्मक जो ऊर्जा होती है हमारे घर की वो ख़त्म करने में बहुत फल देता है। मोर शिखा घर में ज़रूर लगाना चाहिए, काफ़ी शुभ होता है और इसके घर का वातावरण भी शुद्ध होता है और जो घर में बुरी आत्माओं का प्रवेश करने को भी रोकने के लिए मोर शिखा काफ़ी लाभकारी है। इसे घर के बाहर या आप कहीं भी लगा सकते हैं। इसको लगाने से आपकी कुंडली में जो पित्त दोष है उससे भी काफ़ी जगह पे आपको राहत मिलेगी और जल्द ही आपको उसका असर भी दिखाई देने लगेगा। घर में वास्तु दोष दूर करने के लिए मोर शिखा के पौधे को तो किसी भी गमले में, किसी भी कोने में और कहीं भी आप इसे लगा सकते हैं। हर जगह पे ये पॉजिटिव एनर्जी ही देता है। अगर बच्चों को बार-बार किसी न किसी तरह से नज़र लग जाती है या बुरी नज़र के कारण बीमार पड़ जाते हैं तो आप घर पर मयूर शिखा का पौधा लगाएं। इससे क्या होता है कि बुरी नज़र की समस्या से निजात मिल जाती है और लगातार मेहनत मेहनत करने के बावजूद भी अगर आपको फल नहीं मिल रहा है तो घर के अंदर या बाहर मोर शिखा का पौधा लगा लें। इससे माँ लक्ष्मी की भी कृपा आप पर बनी रहती है। अब मैं आपको उसके बीज दिखाती हूँ कि बीज किस तरीके से इसके आते हैं।
Cockscomb फ्लावर बहुत ही सुंदर लगता है। इसे celosia भी कहते हैं, मुर्ग केश भी कहते हैं, मयूर शिखा भी कहते हैं, मोर शिखा भी कहते हैं, मुर्गे की चोटी भी कहते हैं, लाल मुर्गा भी कहते हैं। इसे बहुत सुंदर लगता है। ये देखिए, ये अभी अभी तो ये आया है और पूरा अभी बना नहीं है, अभी थोड़ा सा और बनेगा। उसके बाद ये शरद ऋतु के बाद सूख जाएगा और सूखने के बाद जो आप इसकी ये छोटी-छोटी लंबी लंबी सी कलियाँ देख रहे हैं, इन कलियों में से ही इसके बीज निकलते हैं, वो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। तो ये पूरी तरह सूख जाएंगे तब आप इसको इतना पीस इसका उठा के रख लीजिए। और जैसे इसके ये भी बड़े बड़े हो जाएंगे, इस तरीके से आप उन सबको उठा के रख लीजिए। और कलियाँ पूरी तरह सूख जाएंगी शरद ऋतु के बाद, तो आप इसको उठा के रख लीजिए। और उठा के रखने के बाद तो आप देख सकते हैं वो इस तरीके के बन जाएंगे सूखने के बाद। ये पूरी तरह सूख गए हैं, ये देखिए पूरी तरह सूख गए हैं। ये वही है जो उसमें है, पूरी तरह सूख चुके हैं। और सूखने के बाद अब ये सारे मैंने इस तरीके से कर दिए हैं। अब मैं आपको इसके बीज दिखाती हूँ। ये इसके अंदर जो है, ये आपको जो काले काले दिख रहे हैं, देखिए ये, ये बस मैंने इस तरीके से इसको थोड़ा सा रफली रफ कर दिया है और इस तरीके से उसके काले काले बीज निकल आती हैं। तो यही इसके जो हैं वो सीड्स हैं। ये देखिए ये बिल्कुल साफ दिख रहे हैं, छोटे छोटे काले काले। बस आ, आप इनके सीड्स को उठा के रख लीजिए, या तो साफ़ करके, और नहीं भी रखना है तो आप इस तरीके से पूरा उठा के रख लीजिए और फिर थोड़ा थोड़ा पूरे सभी गमलों में डाल दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि आप इसके सीड्स ही डालिए, इसके आप अगर ऐसे इस तरीके से भी डाल देंगे तो, तो भी आपके गमलों में इसके पौधे आराम से आ जाएंगे। और ऐसा नहीं है कि आप एक साल ही डालेंगे तो एक साल ही इसके पौधे आएंगे। यदि आपने डाल दिए हैं तो उसके बीज कई सालों तक रहते हैं आपके गमलों में। तो आप एक बार डाल दीजिए तो हर साल वो अपने आप जर्मिनेट हो जाएंगी। आपको बार बार डालने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इतने सारे बीज हैं, अगर आपने इतने सारे तो खैर नहीं डालिए, क्योंकि ये तो बहुत सारे पौधे आ जाएंगे। तो यदि आपका बगीचा बड़ा हो तो आप डालिए, वरना कोशिश कीजिए कि थोड़े से बीज डाल दीजिए और इस तरीके से वो देखिए ये छोटे-छोटे पौधे इसके अंदर आ जाएंगे। और जब ये पौधे आ जाएंगे तो इनका यही वाला इस तरीके से ये बड़ा हो जाएगा फिर ये, और फिर इस तरीके से ये बड़ा सा एक रूप ले लेगा। इसकी भी कई सारी वैरायटियाँ हैं। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ डार्क ग्रीन कलर का है, कुछ लाइट ग्रीन कलर का आता है। इसमें इसकी वैरायटी देखिए, ये वैरायटी अलग है, इसमें लाल पत्ती आ रही है। इसमें कि मैं आपको एक और दिखाती हूँ, ये पूरे ही लाल पत्ती का है। ये देखिए इसकी लीव्स बिल्कुल डिफरेंट हैं, बिल्कुल डिफरेंट हैं। तो ये इसकी दूसरी वैरायटी है। तो जैसा होता है कि आपने बीज डाले तो कौन सा किसके संग जर्मिनेट हुआ और वो उसके संग जाकर उसको चेंज हो गया, इसलिए इसका थोड़ा सा रंग भी चेंज हो जाता है और अलग-अलग तरह की वैरायटियाँ हैं इनकी। ये देखिए, और इस तरीके से जब आप डाल देंगे तो वो छोटे-छोटे से ये ऐसे पौधे आ जाएंगे। और जब पौधे आ जाएं तो आप बस इस इसकी पहचान ये देखिएगा कि इसमें एक तो ये लाल रंग की इसकी डंडी होती है। सबसे पहली पहचान तो इसकी यही है कि इसकी ये लाल रंग की डंडी होती है और ये शुरू में तो दो पत्तियों से खिलता है। ये रहा, शुरू में तो ये दो पत्तियों से ही खिलता है, उसके बाद फिर जाके इसके तीन से चार पत्तियाँ होना शुरू हो जाती हैं। जैसे देखिए इसमें तीन पत्तियाँ हो गई हैं, इसमें भी तीन चार पत्तियाँ हो गई हैं, पर शुरू में ये दो पत्तियों से खिलेगा और लाल डंडी होगी। लाल डंडी की पहचान लीजिए कि आपका यही वाला पौधा है। तो बस आपको क्या करना है कि इस तरीके से छोटे से गमले में लगाना है, क्योंकि आप बड़े गमले में डालेंगे और उसमें फिर पानी डालते चले जाएंगे तो ये सारे पौधे मर जाएंगे। तो आपको बस इस तरीके से कोई भी छोटे गमले में इनको इस तरीके से निकाल लेना है। और निकालना कैसे है वो मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए ऊपर इसकी ये भी कच्ची कली है, लंबी लंबी सी, और ये इसकी सूख गई हैं तो वही कलियां हैं। बस उसकी मैं उसके अंदर से मैंने बीज निकाल दिए हैं। तो आप चाहें तो ऐसे ही रख सकते हैं, अगर आप चाहें तो इस तरीके से बीज निकाल के भी रख सकते हैं। तो इसके इसी के अंदर बीज होते हैं, तो बस आपको इसी को संभाल के रखना है क्योंकि इसके यही सीड्स होते हैं। और यदि आपने एक बार रख लिया तो कई साल तक आप हर साल इसकी बीज डाल के आप इसको आराम से जर्मिनेट कर सकते हैं। बस थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये थोड़े से बीज से ही बहुत सारे आ जाते हैं, तो इसलिए ज़्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि बहुत सारे पौधे आ जाते हैं। मैं अभी आपको दिखाती हूँ कितने सारे पौधे आ चुके हैं मेरे गमलों में। ये देखिए हर गमले में इस तरीके से छोटे-छोटे पौधे आ गए हैं। तो अगर मैं इसको इसी में रहने दूंगी तो क्या होगा, जब मैं इसमें पानी डालूंगी किसी भी पाइप से या मग से, तो वो क्या होगा कि वो ये छोटे-छोटे पौधे मर जाएंगे। इन पौधों को मैं क्या करती हूँ कि इस तरीके से छोटे-छोटे पॉट ले लेती हूँ और उसके अंदर इन पौधों को लगा देती हूँ ताकि पानी डालें तो ये पौधे मरे ना। और देखिए ये पौधे इसके अंदर आ चुके हैं और सब में आप देख सकते हैं सबकी लाल डंडल है, सारी सारी की लाल डंडल है। तो शुरू में तो ये आपको मैंने पहचान बता दी कि ये दो पत्तियों से आता है और इसकी ये लाल डंडल होती है। उसके बाद जाके इसमें तीन से चार पत्तियां आना शुरू हो जाती है। ये देखिए तीन से चार पत्तियां आना शुरू हो जाती है और उसके बाद फिर आप इसको छोटे किसी भी पॉट में लगा सकते हैं। बस इस तरीके से लगाना है आपको। ये जो छोटे-छोटे से इसमें प्लांट आ गए हैं उनको मैं इस तरीके से बस निकाल लूँगी, क्योंकि छोटे प्लांटों में ज़्यादा जड़ें नहीं होती तो वो आराम से निकल जाती हैं। और बस आपको ये इस तरीके से कहीं भी थोड़ा सा स्टिक कर लीजिए इस तरीके से, और इसको इस तरीके से लगा देना है। मैं तो ज़्यादातर ऐसे ही करती हूँ कि कोई भी आप प्लांट मुझे कहीं भी लगती हैं तो मैं इस तरीके से छोटे पॉट्स में उनको ट्रांसफ़र कर देती हूँ ताकि वो मेरा मैं पानी डालूँ तो वो मरे ना। और शायद इसी से ही मेरे यहाँ बहुत सारे पौधे आ जाते हैं। और मैं आपको ये दिखाती हूँ, देखिए ये वो मुर्ग केश लगा रही थी उसके बीच में। ये पौधा जो है ये सदाबहार का है। इसकी शेप से पता चल रहा है ये ओवल शेप है और इसकी ग्रीन डंडी है। तो ये सदाबहार का है। तो मैं सदाबहार के भी ये इस तरीके से बहुत सारे पौधे हैं। ये देखिए बहुत सारे पौधे हैं सदाबहार के और खूब सारे फूल आते हैं। तो मैं बस इस तरीके से ही करती रहती हूँ कि थोड़ा सा ये लेती हूँ मिट्टी में और बस थोड़ी थोड़ी मिट्टी में इस तरीके से उनको दबा देती हूँ। तो ये क्या है, जो छोटे छोटे पौधे होते हैं ना वो मरते नहीं हैं। और ये कह लीजिए मुझे इन्हें करने में बहुत अच्छा भी लगता है, तो मैं इसलिए इनको तो बहुत ही प्यार करती हूँ। और कभी कभार अभी इससे कुछ दिन पहले मेरे थोड़ी लग भी गई थी इसकी प्लांट की डंडल ही से, तो भी सबने ये कहा कि प्लांट से लग गई, पर मुझे मालूम है कि मेरे प्लांट मुझे नुकसान कभी नहीं देते हैं और मुझसे बहुत प्यार करते हैं। और सच बताऊँ तो मैं भी उनसे बहुत प्यार करती हूँ। जैसे मेरे जितने फैमिली मेम्बर्स हैं उतने फैमिली मेम्बर्स में मैं इनको भी गिनती हूँ। और अगर मैं एक भी दिन इनको ऊपर देखने नहीं आऊँ तो मुझे पता है कि ये बिल्कुल सूखे से हो जाते हैं। इसलिए मुझे चाहे आधे घंटे को, पंद्रह मिनट को, दस मिनट को, किसी कितनी भी टाइम में अगर आना है तो इनके पास पाँच मिनट ज़रूर ऊपर आना ही आना है। मैं कहीं भी जाऊंगी तो इनसे कह के जाती हूँ कि मैं आपको छोड़ के जा रही हूँ, तो आप अपना ध्यान रखिएगा और एक दूसरे को ऑक्सीजन देती रहिएगा। तो इससे आपस में क्या होता है कि बहुत दिन तक, जैसे हम गए हैं सात से आठ दिन, दस दिन के लिए, तो वो सात से आठ दस दिन वो आपस में एक दूसरे को ऑक्सीजन देते रहते हैं। और आप विश्वास मानिए कि वो सात से आठ दस दिन भी ये पौधे मरते नहीं हैं, चाहे उनमें पानी नहीं भी होता है। तो मैं इस चीज़ को बहुत बिलीव करती हूँ। पता नहीं आप लोग करते हैं नहीं करते हैं, पर कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं चाहे दस मिनट करती हूँ, पर कोशिश करती हूँ कि सबके लिए टाइम दे रही हूँ तो दस मिनट अपने पौधों को भी टाइम दूँ। सभी लोग पूजा पाठ, घर की काम सब कुछ करते हैं, तो उसके साथ में चाहे दस मिनट दीजिए, पर अगर आपके यहाँ पौधे हैं तो उनको दस मिनट प्यार ज़रूर दीजिए। सिर्फ आपके दस मिनट प्यार करने से ही आप ये मान लीजिए, आप प्यार करना ये होता है कि आप उनको देखिए, आइए, थोड़ा सा पानी दीजिए, एक आध पौधा ख़राब हो रहा है उसको सही कीजिए। दस मिनट में भी आप उनको इतना प्यार देंगे ना तो वो आपके यहाँ इतने सारे आ जाएंगे ना कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। मुझे कुछ भी नहीं करना होता है कभी भी, अपने आप इतने सारे पौधे आ जाते हैं ना कि मुझे लगता है कभी कभार तो कि मैं रखूँ कहाँ और मैं उनका क्या करूँ, मैं उनको मार भी नहीं सकती, क्या कर सकती हूँ। तो इस तरीके से मैं देखूँ ना तो मेरे यहाँ बहुत सारे पौधे आ जाते हैं, पर वो सिर्फ इसलिए आते हैं क्योंकि मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ। और मैं कोशिश करूँगी कि आप भी कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं। और बस ये देखिए, मैं साइड साइड से भी आपको दिखा देती हूँ कितने कोनों में ये लग रहा है, कितने कोने में छोटा सा पौधा लग रहा है। इसको भी मैं निकाल लूँगी।
ये देखिए, ये दोनों पौधे आ गए हैं। अब बस मैं इनको इसके अंदर लगा दूँगी। मैं इनको पौधों को फर्टाइल करने के लिए एक वीडियो बनाऊंगी, उसमें मैंने किस तरीके से मैं इनको क्या फर्टिलाइज़र देती हूँ वो बताऊंगी, और आशा करूँगी कि वो वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगी, क्योंकि वो मैंने घर में ही बनाया है फर्टिलाइज़र, तो किस तरीके से बनाया है और कैसे बनाया है वो मैं आपको दिखाऊंगी, और उनसे पौधों से कितना सारा लाभ होता है, पौधों को कितनी एनर्जी मिलती है और कितना फूड मिलता है, सब कुछ उस फर्टिलाइज़र के अंदर ही है। तो बस इस तरीके से मैं सभी छोटे-छोटे पौधों को लगा दिया है। अब मैं इनको बस कोशिश करूँगी तब पानी दूंगी जब इनकी मिट्टी पूरी तरह सूख जाएगी, क्योंकि अगर मैंने इनको बराबर पानी देती रही तो ये मर जाएंगे। तो आप जब भी पानी दीजिए तो बस एक बार चेक कर लीजिए कि मिट्टी के अंदर आपकी इस तरीके से उंगली जा रही है। अगर जा रही है तो मत दीजिए, अगर आपको लग रहा है ये सूख गया है, हाथ नहीं जा रहा है, टाइट है थोड़ा सा, दे देखिए इस तरीके से टाइट है, ये देखिए। अब इसका टाइम आ गया है कि मुझे इसको अब पानी देना है। अगर मैंने इसको पहले ही पानी दे दिया तो ये पौधा मर जाएगा, इसलिए अब इसका टाइम आ गया है, क्योंकि अब देखिए उंगली बिल्कुल नहीं जा रही है, तो अब इसको टाइम आ गया है, इसको पानी देना है। अभी ये बहुत गीली है इसलिए इनको पानी नहीं देना है, तो आप इनको इस तरीके से लगा दीजिए और कोशिश कीजिए एक से दो दिन पीछे ही इनको पानी दीजिए। अगर आपके यहाँ धूप ज़्यादा आती है तो आप रात को लगा, शाम को लगाए हैं तो आप सुबह दे दीजिए पानी। अगर आपके यहाँ कम धूप आती है तो आप इस तरीके से रखिए, पर इनको शुरू में तो थोड़े छाँव में रखिए, जब थोड़े थोड़े बड़े हो जाएं तो उसके बाद आप फिर उनके बाद आप उनको धूप में रख दीजिए, क्योंकि धूप का ही ये पौधा है और धूप में ही बहुत अच्छी तरह आता है। तो बस आपको इस तरीके से छोटे-छोटे पॉट्स में आपको इन पौधों को कर देना है और फिर ये अपने आप बड़े हो जाएंगे। जब आपको लगता है कि इसमें कई सारे पौधे बड़े हो गए हैं, उनको इस तरीके से सेपरेट पॉट में आप उनको कर दीजिए। बस यही सारे बीज मैंने कई साल की हैं, हर साल आते हैं, थोड़े थोड़े इकट्ठे करती चलती हूँ, तो ये बहुत सारे हो गए हैं। तो बस इस तरीके से पॉट्स में मैंने अब लगा दिया है, आप देख सकते हैं इस तरीके से ये पॉट्स में, और कुछ अपने आप ही आ रहे हैं। तो बस जब ये बड़े हो जाएंगे इस तरीके से, अभी तो ये छोटे हैं और थोड़े थोड़े बड़े हो जाएंगे तो मैं सेपरेट इन्हें एक बड़े गमले में कर दूंगी जो नौ से बारह इंची का होगा। और आप ये भी देख सकते हैं कि अगर आप सिंगल एक पौधा इसमें लगा रहे हैं तो किसी और गमले, किसी दूसरे पौधे के साथ भी लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी जड़ें ज़्यादा दूर तक नहीं फैलती हैं, क्योंकि ये साल में सिर्फ एक बार ही आता है और फिर ये चला जाता है। मतलब ये सीजनेबल प्लांट है, जैसे कह लीजिए सदाबहार होता है उस तरीके से। तो आता तो हर पूरे टाइम है, पर ये कुछ टाइम के लिए आता है, कुछ टाइम के लिए चला जाता है। तो इसलिए इसकी जड़ें ज़्यादा दूर तक नहीं फैलती हैं, इसलिए आप किसी भी गमले में किसी के साथ भी लगा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आप आ, किसी और पौधे के साथ इसको ना लगाएं। तो बस एक बार इसके बीज डाल दीजिए, उसके बाद आप देखेंगे कि पूरे आपको हर गमले में इसके बीज दिखाई देंगे, हर गमले में इसके पौधे होंगे कि आप भी कहेंगे कि बहुत ज़्यादा ही हो गए हैं। ये देखिए, ये अभी इसके कच्चे बीज हैं, अभी ये पका नहीं है, वाइट हो जाएगा। मैंने दिखाया था आपको इस तरीके से।
इस तरीके से वाइट हो जाएगा, तब आपको तोड़ना है। जब ये शरद ऋतु होती है, करवा चौथ के बाद जब शरद ऋतु आती है तो ये अपने आप हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना होगा। तब आप इसकी बस इस यहाँ से डंडल तोड़ दीजिए और ये डंडी जो आपको लाल दिखाई दे रही है ना, वो पूरी वाइट हो जाएगी। और फिर उसके बाद आप इसके बीज निकाल लीजिए और थोड़े से डाल दीजिए और फिर हर साल आपके इसी तरीके से पौधे अपने आप आना शुरू हो जाएंगे। तो ये पौधा रियली बताती हूँ मैं आपको, बहुत सुंदर लगता है देखने में भी। और जब आप इसके पिक खींचते हैं, आप इसके आगे खड़े होके या पीछे खड़े होके या इसका बैकग्राउंड बनाते हैं तो भी ये बहुत सुंदर लगता है। और कई जगहों पर तो इसका और भी यूज़ होता है, दवाइयों में भी यूज़ होता है, वो मैं आपको बता चुकी हूँ, या आप इनको खाने में भी यूज़ करते हैं, कलर के रूप में यूज़ भी करते हैं, वो सब बता चुकी हूँ। यदि आपको भी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपके पास भी इस तरीके का पौधा है और आपके पास बीज आपने रखे हैं और किस कितने बीज आपने उठा के रखे हैं और कितने आपने पौधे इसके बनाए हैं। तो इस तरीके से मैं छोटे-छोटे पौधे कर लेती हूँ, तो बस आपको भी इसी तरीके से करना है। तो
Cockscomb और celosia एक सदाबहार मखमली पौधा है, जो एक फूल का पौधा है, जो कई रंगों में आता है। मैं आपको बता चुकी हूँ, नारंगी, हरा, लाल, गुलाबी, पीला, सफ़ेद, कई रंगों में आता है। इसके रंग बिरंगे मखमली जो फूल हैं वो मुर्गकेश के नाम से भी जाने जाते हैं। इसको लगाने से ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती और ज़्यादा देखभाल भी नहीं करनी पड़ती, बहुत आसानी से ये आ जाते हैं। तो यदि आपको भी ये पौधा अच्छा लगा हो तो अपने घर में हर चीज़ से ये पॉजिटिव एनर्जी देता है। तो आप कोशिश कीजिए कि अपने घर में इस पौधे को ज़रूर लगाइए और इसके संग आपको ना कोई देखभाल करनी पड़ेगी, ना कोई आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ये हर साल आपके घर में अपने आप आ जाएगा। बस एक बार आपको उसको घर पर लगाने की ज़रूरत है। तो आप इसको कोशिश कीजिए कि अपने घर पे एक बार ज़रूर लगाइए।
अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके पास भी कितने सारे इसके पौधे हैं। Thank you so much.